तो नमस्कार किशान भाईयो आज हम जन्तवत प्रयाग राज में सुराव ब्लाक में टीटी पढ़ना गामसवा में अरूर पटेल जी के खेत में आये हुए हैं जिसमें इफको के कुछ उत्पादों के बारे में मैं बात करना चाहूँगा जैसे हाथ में अपने लिए हैं नै लुकिट के माधम से जो डेमो लगवाया गया था तो अरूर पटेल जी के इस पे क्या लाव इसके रहे हैं और आलू की फसल पे इनका क्या प्रभाव रहा है वो आप इनके मूंसे खुद सन सकते हैं मैं अरूर पटेल निवासी टीटी पढ़िला सुराव बलाक ये आपका ये नैनो डीएपी यूरिया किसानों के लिए अमरित का वरदान आया है हम लोग पहले इसको लिकीड में इस्तेमाल नहीं करते थे दाने दान में किया करते थे अब ये लिकीड में आ गया है हमने इसको एक बार ड्रोन से छिड़काव किया उसके बाद दूसरी सागारिक्या आदी जो अभी तक इस खेत में कोई रोगोग नहीं आया है हमारी अलू बहुत अच्छी है इसका प्रोडेक्ट खोदने के बाद क्या होगा इससे अभी प्रोधा देखकर हम लोग बहुत संतुष्ट हैं इस पे तो इफो का जो कदम उठाया जा रहा है तो आप अकिसानों के लिए बहुत ही लाब करेए सा जोता था हाइसका पहले में भी विषोधन हुआ था उसके बद इसको बुगाई किए उसके बास में नालोडी एपी नाइनीओ इूरियां पैथी कई दिन के बाद श्रकाव किये उसके बास अबने कि आप प्रभाव है अलू की भसल है इनकी और इसकी हइट भी देख सकते हैं और पत्याद कि इसकी इतनी पत्या और साथ में इनका अलू का जया सा उपज होती है तो आप जो भारत सरकार का जो लच्छ है जिदानों की आए द्ज़गना करना तो आप इस कदम के ओर बढ़ र प्रोग्राम है यह सही सही चल रहा है इसमें सरकार के लिए हम धन्यवाद कहेंगे जो यह ऐसा कदम उठाएं और हम लोगा तो आप लिपकों के साथ यूज करेंगे जी जी बहुत अच्छी वाद यूज करेंगे नमस्कार दिन्यवाद